नमस्कार, आप देख रहे हैं 4PM news network और मैं हूं आपके साथ प्रगति ठाकुर। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए अब सभी प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद हो चुकी है, जिसका फैसला 23 नवंबर को होगा, जिस दिन वोटों की गिनती की जाएगी। 23 नवंबर को यह पता चलेगा कि महाराष्ट्र का अगला किंग कौन होगा, माने महाराष्ट्र में किसकी सरकार बनने जा रही है। फिलहाल तो चुनाव के दौरान सभी ने ही अपनी अपनी जीत के दावे किए, तो वहीं एक दूसरे पर सियासी हमले भी सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की ही ओर से किए गए। लेकिन अब जब जनता ने अपना मत और मन दोनों ही ईवीएम में कैद कर दिया है, तो अब ये बयानबाजी और दावे किसी काम के नहीं रहे, क्योंकि अब फैसला बदलने वाला नहीं है, बस उसका पता 23 नवंबर को लगेगा। इस बार जनता के सामने महायुति गठबंधन, जिसमें बीजेपी, शिवसेना, शिंदे गुट और एनसीपी अजित पवार गुट शामिल है, और महाविकास अघाड़ी गठबंधन, जिसमें एनसीपी, शरद पवार गुट, शिवसेना यूबीटी और कांग्रेस जैसे दल शामिल है। इन दोनों में से किसी एक को चुनने का विकल्प था। दोनों दलों की ओर से जनता को लुभाने का कोई मौका नहीं छोड़ा गया। अब जनता ने किसके वादों पर विश्वास जताया है, ये तो आने वाले 23 नवंबर को ही पता चलेगा। लेकिन अगर लोकसभा चुनाव के नतीजों को देखें तो ऐसा लगता है कि महायुति को लेकर जनता में आक्रोश है, जिसका खामियाजा भाजपा और महायुति को भुगतना भी पड़ा। हालांकि अब विधानसभा चुनावों में जनता का मूड बदला है या महायुति से नाराजगी अभी भी बरकरार है, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। लेकिन फिलहाल जनता के रुझान को देखकर यही लगता है कि भाजपा और महायुति के लिए मुश्किलें कम होने वाली नहीं है, क्योंकि महायुति के अंदर जिस तरह का आपसी मतभेद देखने को मिला और भाजपा के सहयोगियों की ही बीजेपी से नाराजगी दिखी, उसे देखकर जनता में एक कंफ्यूजन पैदा हुआ है, जिसका लाभ एकजुट दिख रहे महाविकास अघाड़ी को मिल सकता है। हालांकि चुनाव में एक दिन पहले जिस तरह से दोनों पक्षों की ओर से कैश फॉर वोट और बिटकॉइन को लेकर एक दूसरे पर आरोप लगाए गए, उसने प्रदेश के माहौल में एक गर्मी जरूर पैदा की थी। लेकिन अंतिम समय पर मतदाता अपना मन बदलता है और इन आरोपों व खुलासों का कितना असर चुनाव परिणाम पर पड़ता है, ये कहना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन इतना तो तय है कि महाराष्ट्र में इस बार मुकाबला काफी कड़ा होने की उम्मीद है। इस बार के विधानसभा चुनाव के नतीजे न सिर्फ प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला करेंगे, बल्कि कई ऐसे मुद्दे भी हैं जो इस बार के चुनाव नतीजों से प्रभावित हो सकते हैं, या यूं कहें कि उनका भविष्य भी ये चुनावी नतीजे तय करेंगे। साथ ही कुछ राजनीतिक दलों और नेताओं का सियासी भविष्य भी किस ओर जाएगा, ये भी इन नतीजों के साथ ही तय हो जाएगा। इस बार के चुनावी नतीजे शिवसेना के आगे का भविष्य भी तय करेंगे। साथ ही ये बताने के लिए काफी होंगे कि जनता किस शिवसेना को अपनी असली शिवसेना मानती है। कभी हिंदू हृदय सम्राट कहे जाने वाले और हिंदुत्व की राजनीति कर पूरे महाराष्ट्र की सियासत पर अपना जलवा बिखेरने वाले बाला साहेब ठाकरे की शिवसेना मौजूदा वक्त में दो भागों में बटी हुई है। एक और है बाला साहेब ठाकरे के बेटे और खुद को शिवसेना का असली हकदार कहने वाले उद्धव ठाकरे और उनकी शिवसेना, तो वहीं दूसरी ओर है शिवसेना को तोड़ने वाले और चुनाव आयोग द्वारा असली शिवसेना का हक लेने वाले कभी बाला साहेब ठाकरे के काफी करीबी रहे एकनाथ शिंदे, जो फिलहाल महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर भी विराजमान हैं। आधे अधिक लोग शिवसेना शिंदे गुट के साथ आ गए। उद्धव ठाकरे के पास न मूल पार्टी रही और न ही चुनाव चिन्ह। लोकसभा चुनाव में दोनों के बीच मुकाबला लगभग बराबरी पर रहा था। हालांकि स्ट्राइक रेट के मामले में शिंदे थोड़ा आगे रहे, लेकिन अब असली लड़ाई विधानसभा चुनाव के नतीजों में पता चलेगी। विधानसभा चुनाव के नतीजे ये तय करेंगे कि बाला साहेब ठाकरे की विरासत का असली उत्तराधिकारी कौन है और जनता ने किसे बाला साहेब ठाकरे का उत्तराधिकारी समझा और माना है। अब सवाल उठता है कि क्या विधानसभा चुनाव में भी शिंदे सेना को उद्धव सेना पर बढ़त हासिल होगी? ये चुनाव शिवसेना के लिए निर्णायक होने वाला है। अगर एक बार फिर उद्धव सेना शिंदे से पीछे रहती है या फिर अपना वर्चस्व कायम करने में कामयाब नहीं हो पाती है, तो ये शिवसेना यूबीटी के लिए घातक साबित होगा और कहीं ना कहीं ये माना जाने लगेगा कि जनता शिंदे को ही असली शिवसेना मान रही है। लेकिन अगर शिवसेना यूबीटी यानी उद्धव ठाकरे चुनावों में वापसी करते हैं और महाविकास अघाड़ी सरकार बनाने की स्थिति में आती है, तो इस बात की पूरी संभावनाएं हैं कि उद्धव ठाकरे एक बार फिर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ सकते हैं। हालांकि इसके लिए उन्हें चुनावों में बेहतर प्रदर्शन करते हुए ज्यादा सीटें लानी ही होंगी। शिवसेना वाला हाल ही प्रदेश की एक और बड़ी क्षेत्रीय पार्टी एनसीपी का भी है, जिसके मुखिया कभी शरद पवार हुआ करते थे। ये वो ही शरद पवार हैं जिन्हें राजनीति का चाणक्य कहा जाता है और बयासी साल की उम्र में भी वो अपने सियासी दांवपेच से अच्छों अच्छों को पटखनी देने में सक्षम है। लेकिन 2023 में शिवसेना वाला हाल ही एनसीपी का भी हुआ। भाजपा की जोड़-तोड़ की राजनीति और पद के लालच के चक्कर में शरद पवार को उनके अपने ही भतीजे ने धोखा दिया और एनसीपी में टूट करके अलग चले गए। अजित पवार ने पार्टी को दो फाड़ करके महायुति सरकार में शामिल होने का फैसला किया, जिसके बाद भी वो उप मुख्यमंत्री ही बन सके, जो महाविकास अघाड़ी की सरकार होने पर शरद पवार की एनसीपी की तरफ से भी थे। यानी अजित पवार को पद में तो कोई लाभ नहीं मिला। हाँ, बस ऐसा कहा जा सकता है कि उनके खिलाफ चल रही ईडी इनकम टैक्स की जांच जरूर बंद हो गई हो, क्योंकि अब वो वॉशिंग मशीन में धुल चुके थे। लेकिन शरद पवार की एनसीपी को दो फाड़ कर गए। अब जब चाचा भतीजे आमने सामने हैं तो लड़ाई असली और नकली एनसीपी की भी है। बेशक आंखों पर पट्टी बांधे बैठे चुनाव आयोग ने पार्टी का नाम और चिन्ह अजित पवार को दे दिया हो, लेकिन शरद पवार के रहते जनता के बीच खुद को असली एनसीपी साबित कर पाना अजित पवार के सामने एक बड़ी चुनौती है, जिसमें वो कितने सफल हो पाते हैं इसका पता इन चुनाव नतीजों के दौरान चलेगा।
हाँ, अगर लोकसभा चुनाव की बात करें तो बारामती में अजित पवार ने अपनी बहन और शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले के सामने अपनी पत्नी को उतारकर शरद पवार से सीधा मुकाबला करना चाहा था, जिसमें आप नतीजों को देख सकते हैं कि वो चारों खाने चित हुए और सुप्रिया सुले ने ही जीत हासिल की। ऐसे में अब जब अजित पवार खुद को रियल एनसीपी के तौर पर उतारे हैं और शरद पवार भी एनसीपी एसपी के जरिए चुनाव मैदान में हैं, तो देखना लाजमी है, या कह सकते हैं कि अब देखना होगा कि इस बार जनता किस पर भरोसा जताती है और किसे असली एनसीपी मानती है। एक और अजित पवार हैं जो खुद को असली एनसीपी बताकर जनता के बीच में जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर शरद पवार हैं जो जनता से भावुक अपील कर रहे हैं और अपने साथ विश्वासघात होने की बात कर रहे हैं। साथ ही शरद पवार भी जनता के बीच जाकर लगातार ये संकेत दे रहे हैं कि ये उनकी अंतिम चुनावी पारी है, ताकि उन्हें कुछ सिंपैथी भी मिल सके। अगर राजनीतिक आंकड़ों की बात करें तो लोकसभा चुनाव में अजित पवार को जिस तरह से जनता ने नकार दिया, उससे तो यही लगता है कि विधानसभा चुनाव में भी ऐसा ही कुछ झोल हो सकता है। जिस तरह शरद पवार ने अपनी खोई हुई साख को फिर से पाने के लिए मेहनत की है, उसका फल उन्हें मिल सकता है। पर महाराष्ट्र की राजनीति में शरद पवार और अजित पवार के बीच किस तरह के संबंध है, ये समझना बहुत ही मुश्किल है। जिस तरह शरद पवार के राजनीतिक कदम रहे हैं, उससे तो कई बार लगता है कि दोनों पवार मिले हुए हैं। अभी हाल ही में 2019 में महाराष्ट्र की सरकार बनाने का खुलासा अजित पवार ने किया था। उससे तो यही लगता है कि बीजेपी में आकर दूसरे दिन एनसीपी में वापसी सीनियर पवार की रणनीति का हिस्सा था। वैसे भी अगर महाराष्ट्र में हंग असेंबली आती है तो अजित पवार और शरद पवार एक साथ दिख सकते हैं। अजित पवार ने अपनी पार्टी में बोल रखा है कि कोई भी शख्स सीनियर पवार के बारे में अपमानजनक कुछ नहीं बोलेगा, लेकिन जिस तरह से अजित पवार ने चुनावों के दौरान बीजेपी से अलग रुख अपनाया और भाजपा के बटेंगे तो कटेंगे के नारे का खुला विरोध किया, उससे इस बात की संभावनाएं तो जाग रही हैं कि अजित पवार के लिए चुनाव के बाद महायुति में बने रहना आसान तो नहीं होगा। ऐसे में अगर अजित पवार जनता का मन नहीं जीत पाए तो उनके लिए ना तो एनसीपी को संभालना आसान रहेगा और ना ही महायुति में जगह बनाए रख पाना। इसलिए कहीं ना कहीं ये चुनाव एनसीपी के असली नकली की पहचान करने के साथ ही साथ अजित पवार के सियासी भविष्य को भी तय करेगा। अब ये विधानसभा चुनाव महाराष्ट्र में भाजपा के लिए भी काफी अहम है, क्योंकि अक्सर शिवसेना के साथ रहने वाली बीजेपी इस बार आधी शिवसेना के साथ जरूर है, लेकिन इस बार बीजेपी एक बड़े भाई के रूप में है, यानी कि इस बार भाजपा ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ रही है और महायुति की अगुवाई भी कर रही है। भले ही सीएम एकनाथ शिंदे हो, लेकिन इस चुनाव में बीजेपी शिंदे से ज्यादा सीटों पर चुनावी मैदान में है और एक बड़े भाई की भूमिका में है। भाजपा ने महाराष्ट्र में बड़े भाई बनने के लिए काफी पापड़ भी बेले हैं। अगर शिवसेना ना टूटी होती तो संभव है कि आज भी शिवसेना ही बड़े भाई की भूमिका में होती और बीजेपी उसके पीछे। बीजेपी की इस मंशा ने ही शिवसेना और बीजेपी की वर्षों की मित्रता में भी दरार डाली। अब जब बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में है तो देखना यह होगा कि क्या जनता भाजपा को आगे भी इसी रोल में स्वीकार करना चाहती है या नहीं।
इस चुनाव में अगर बीजेपी को पर्याप्त बहुमत मिल जाता है तो जाहिर है कि सरकार में सीएम बीजेपी का ही होगा, पर अगर थोड़ी सीट भी कम होती है तो बीजेपी के लिए मुश्किल होगा महायुति को एकजुट रखना, क्योंकि मुख्यमंत्री का पद ऐसा होता है जिस पर एक बार बैठने के बाद कोई उतरना तो नहीं चाहता है। ऐसे में तब शिंदे भी सीएम पद को लेकर अड़ सकते हैं और बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं। इसलिए इस बार का चुनाव महत्वपूर्ण है कि क्या बीजेपी अपना सीएम बनाने में सफल हो पाती है या नहीं। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ये कहा जा सकता है कि महाराष्ट्र का ये चुनाव सिर्फ अगली सरकार को तय करने वाला नहीं है, बल्कि राजनीतिक दलों और नेताओं का भविष्य भी तय करेगा। साथ ही प्रदेश की कई समस्याओं का भी निवारण इस चुनाव के नतीजे से सामने आ जाएगा। देखना है कि जनता ने क्या फैसला किया है। अब इंतजार है तो आगामी 23 नवंबर का। आपको क्या लगता है 23 नवंबर को किसकी उम्मीदों पर पानी फिर सकता है और किसकी उम्मीदें उजागर हो सकती हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताइए और देखते रहिए 4PM news network. नमस्कार।